हाय एवरीवन, आप सभी के स्वागत है एक और अनदर न्यू वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपना PF account में नाम, डेट ऑफ बर्थ या फादर नेम या हस्बैंड नेम या मदर नेम को आप चेंज करते हैं तो आपका चेंजिंग जो रिक्वेस्ट होता है वो रिक्वेस्ट कौन अप्रूव करेंगे, आपका Employer करेगा या पीएफ ऑफिस की तरफ से होगा। सो, आज की इस वीडियो में आपको एक करेक्ट जानकारी मिलेगा, एक सही जानकारी मिलेगा। और आप में से काफ़ी पीएफ मेंबर्स का एक कमेंट भी आ रहा है कि हमारा जो PF account है हमने नाम चेंज किया है, रिक्वेस्ट सबमिट किया है, हमने father name correction करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया हूँ, लेकिन अप्रूवल कौन करेगा, कंपनी की तरफ से या पीपीएफ ऑफिस की तरफ से। इस वीडियो में आपको एक कंप्लीट जानकारी मिलेगा। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो को आप लोग आधा अधूरा देखते हो, इसके बाद वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ सेम उसी इन्फॉर्मेशन के लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछते हो। आप लोग वीडियो को कंप्लीट देखो, इसके बाद आपको अगर समझ में नहीं आता है, कुछ सुझाव है, इसके बाद आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आप ये भी पूछ सकते हैं कि आपको किस रिलेटेड वीडियो चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उस वीडियो की रिलेटेड आपकी कमेंट के अनुसार वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है यही है कि आप अगर कोई भी चीज़ करेक्शन करते हो अपना PF account में और आपका रिक्वेस्ट कौन अप्रूव करेगा, तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कौन आपकी रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगा या अप्रूवल करेगा। और आप देख सकते हैं एक PF account ओपन करने के बाद इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। आपने अपना PF account में करेक्शन करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है, स्टेटस को चेक करने के लिए आपको यहाँ पर मैनेज ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म पर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपना जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको मेंबर आईडी देखने को मिल जाएगा। नीचे आपको सेलेक्ट डाउन करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अपडेट डिटेल्स पेंडिंग रिक्वेस्ट। आपने कोई भी डिटेल्स को करेक्शन करने के लिए आपने रिक्वेस्ट सबमिट किया है तो यहाँ पर अपडेट डिटेल्स पेंडिंग रिक्वेस्ट की सेक्शन पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर इस व्यक्ति ने अपना PF account में नेशनलिटी को चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है तो यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। साथ में आपका PF अकाउंट मेंबर का जो एस्टैब्लिशमेंट आईडी है, यहाँ पर आप कंपनी का नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्या चीज़ आप चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है, तो यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। और आपकी PF account में प्रेजेंट में जो डिटेल्स अवेलेबल है, अवेलेबल डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और क्या चीज़ आप चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट कर रहे हो वो चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा डॉक्यूमेंट। आपने अपना PF account में डिटेल्स को करेक्शन करने के लिए आपने कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट को अपलोड किया है, यहाँ पर व्यू पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर इन व्यक्ति ने जो है नेशनलिटी को चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है, तो इसके लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं होता है, तो यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट शो नहीं करेगा।
नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं रिक्वेस्ट जनरेट, आपने कब रिक्वेस्ट को सबमिट किया है यूनिफाइड पोर्टल पर, यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन व्यक्ति ने 4 मार्च 2024 को रिक्वेस्ट को सबमिट किया है और प्रेजेंट स्टेटस यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। प्रेजेंट स्टेटस यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, पेंडिंग एट Employer, यानी आपका जो कंपनी है, आपकी कंपनी के पास ये पेंडिंग में है। आपका कंपनी जब अप्रूव करेंगे, यहाँ पर ओके करेगा, इसके बाद आपका जो रिक्वेस्ट है पीएफ ऑफिस में जाएगा। पीएफ ऑफिस जाने के बाद, पीएफ ऑफिस में आपका रिक्वेस्ट पहुंचने के बाद आपको 7 से 10 दिन की टाइम लगेगा आपकी pf account में करेक्शन चेंज होने के लिए या अपडेट होने के लिए। आपने काफ़ी सारा वीडियो देखा है यूट्यूब पर कि बिना कंपनी का आप अपना pf account में अपना डिटेल्स को करेक्शन कर सकते हैं, तो ये पॉसिबल नहीं है। पहला जो रिक्वेस्ट करोगे आपका रिक्वेस्ट जाएगा आपकी कंपनी के पास, आपका कंपनी ओके करेंगे या अप्रूव करेंगे, इसके बाद पीएफ ऑफिस में सबमिट होगा। पीएफ ऑफिस में सबमिट होने के बाद 7 से 10 दिन लगेंगे आपके pf account में डिटेल्स करेक्शन होने में। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने रिक्वेस्ट सबमिट किया है, सबमिट आपका Employer के पास पेंडिंग में पड़ा हुआ है। तो जैसे ही आप रिक्वेस्ट को सबमिट करते हो, आप अपना कंपनी में फ़ोन करके बता दीजिए कि मैंने अपना pf account में डिटेल्स करेक्शन करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया हूँ, आप अप्रूव कर दीजिए। तो जितना जल्दी आपका कंपनी अप्रूव कर देंगे उतना जल्दी ही आपकी pf account में करेक्शन हो जाएगा। सो, इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया हूँ कि आप अगर कोई भी डिटेल्स करेक्शन करते हैं, आपका जो रिक्वेस्ट है पहले आपकी कंपनी से अप्रूव होगा, इसके बाद पीएफ ऑफिस से अप्रूव होगा। तो यहाँ पर मैंने आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा दिया हूँ। फिर भी आपको कोई भी कंफ्यूज है, कोई सुझाव है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।
जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे भी आप हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आगे भी आपको हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहना। तब तक के लिए बाय बाय।